तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं ghtnasar का जो अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं की अर्धवार्षिकी है, उससे रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं, ठीक है। पहला टॉपिक क्या है? पचासवीं जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 में हुई है। तो इसमें क्या है कि पचासवीं जी शिखर सम्मेलन तेरह जून से पंद्रह जून तक हुई, इटली के अपुलिया में हुई। तो ये इंपॉर्टेंट है, इटली के अपुलिया में ये आयोजित की गई है, ठीक है। और यूरोपीय संघ का प्रतिनिधित्व करने वाली यूरोपीय परिषद और यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष भी शामिल हुए थे इसमें, और कई गैर सदस्य भी आमंत्रित किए गए थे इसमें, ठीक है, जिसको आउटरीच सत्र कहा जाता है। इस पे भी कई मुद्दों पे बात की जाती है। तो यहाँ पे आउटरीच सदस्य में कौन-कौन आया था? Algeria, Argentina, Brazil, Jordan, Kenya, Mauritania, Tunisia, Turkey, Ukraine, संयुक्त अरब अमीरात, ये सब क्या शामिल हुए थे आउटरीच सत्र के तौर पे। आउटरीच सत्र इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है ना, इसको याद करके रखना है। फिर क्या है, जी सेवन समिट 2024 के प्रमुख बिंदु कौन-कौन से थे? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है कि कौन-कौन से बिंदु नहीं थे या फिर कौन-कौन से बिंदु हैं, है ना। तो जी जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल नेताओं ने G seven partnership for global infrastructure and investment की महत्वपूर्ण पहलों को बढ़ावा देने का फैसला किया। और इस पहल की शुरुआत अमेरिका के जी सेवन सहयोगियों द्वारा 2022 में आयोजित अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में की गई थी। इसका उद्देश्य विकासशील देशों में बुनियादी ढांचा संबंधित कमियों को दूर करना है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चरल चीज़ें जो हैं उनको प्रोवाइड कराना विकासशील देशों को। यहाँ पे क्या कहा गया कि इसके तहत जी सेवन विकासशील और मध्यम आय वाले देशों को आधारभूत अवसंरचना परियोजनाओं प्रदान करने के लिए 2027 तक 600 बिलियन अमेरिकी डॉलर आवंटित किए जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कितना भैया आवंटित किया जाएगा, आ सकता है क्वेश्चन, तो 600 बिलियन डॉलर 2027 तक, है ना। फिर है आई एम ए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया मिडल ईस्ट, है ना, कॉरिडोर, मध्य भारत मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारा। तो इसमें क्या चीज़ें हैं कि जी सेवन ने इसको बढ़ावा देने के लिए लक्ष्य की ओर प्रतिबद्धता के लिए भारत पूर्व मध्य यूरोप को जोड़ने वाली रेल और सड़क समुद्री मार्ग सहित एक व्यापक परिवहन नेटवर्क स्थापित किया। यहाँ पे पूछ सकता है कि रेल मार्ग है, सड़क मार्ग है, समुद्री मार्ग है ना, कौन कौन से मार्ग से जोड़ेंगे इसको। तो रेल भी है, सड़क भी है, समुद्री भी है। सितंबर 2023 में नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में इस पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो हमारे यहाँ जो हुआ था जी ट्वेंटी सम्मेलन, उसमें हस्ताक्षर किए गए थे इस पर। यहाँ पे कितने गलियारे हैं? दो गलियारे। जो बात की गई है आई की, उसमें दो गलियारे हैं, पूर्वी गलियारा, उत्तरी गलियारा। तो याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है पूर्वी गलियारा कहाँ से कहाँ तक जाएगा। तो भारत से अरब खाड़ी को जोड़ता है पूर्वी गलियारा, है ना, भारत से अरब खाड़ी को जोड़ता है। उत्तरी गलियारा क्या करता है, जो खाड़ी को यूरोप से जोड़ता है। तो पहले जो है भारत से अरब की खाड़ी, फिर अरब की खाड़ी से यूरोप, ठीक है। ये क्या है, दो गलियारे हैं। फिर क्या है, आमेक गलियारे में एक विद्युत केबल, एक हाइड्रोजन पाइपलाइन और एक हाई स्पीड डेटा केबल भी शामिल होंगी, ताकि कनेक्टिविटी और ज़्यादा बढ़ पाए इंटरनेट वगैरह की, है ना। Bharat, America, Saudi Arabia, UAE, European संघ, इटली, फ्रांस और जर्मनी आईमेक के हस्ताक्षरकर्ता देश हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से देश हस्ताक्षर करते हैं। भारत हो गया, अमेरिका हो गया, सऊदी अरब, यूरोप, यूएई हो गया, यूरोपियन संघ हो गया, इटली, फ्रांस, जर्मनी, ठीक है, इटली, फ्रांस, जर्मनी। देन आधारभूत अवसंरचना परियोजना, यहाँ पे दो कॉरिडोर लाइक अफ्रीका में लोबिटो कॉरिडोर तथा लुजोन कॉरिडोर एवं मिडल कॉरिडोर के लिए भी समर्थन किया गया है, ठीक है। तो कौन लोबिटो कॉरिडोर किन किन चीज़ों को जोड़ता है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अंगोला के अटलांटिक तट पर स्थित लोबिटो के बंदरगाह शहर से, तो कहाँ पे स्थित है लोबिटो? अंगोला के अटलांटिक तट पर स्थित लोबिटो, ठीक है। इसको कांगो से जोड़ेगा, DRC, Democratic Republic of Congo और जाम्बिया तक विस्तृत है जो, ठीक है। फिर लुजोन कॉरिडोर, ये फिलीपींस से लुजोन द्वीप पर स्थित एक राजनीतिक आर्थिक अवसंरचना गलियारा है। लुजोन फिलीपींस का सबसे बड़ा और सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप है, ठीक है। फिर मिडिल कॉरिडोर, इसे ट्रांस कैस्पियन अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। यूरोप और एशिया को जोड़ने वाला प्रमुख नेटवर्क है ये मिडिल कॉरिडोर, ठीक है, यूरोप और Asia. Then great green wall initiative, ये अफ्रीका का साहेल क्षेत्र जो है, इन ये यूपीएससी में एक बार एग्जाम में आया था कि साहेल क्षेत्र कौन सा है, तो नॉर्दर्न जो नदर्न अफ्रीका का क्षेत्र है, है ना, जैसे ये, ये क्षेत्र यहाँ पे है, इसको साहेल रीजन बोलते हैं। तो साहेल क्षेत्र में मरुस्थलीकरण और मृदा अपरदन की रोकथाम करने के उद्देश्य से शुरू की गई परियोजना है ग्रीन ग्रेट वॉल, ठीक है। यूक्रेन के असाधारण राजस्व त्वरण ऋण, यूक्रेन को ऋण मिलेगा, ठीक है। पचास बिलियन की राशि रूस ने, रूस की जो जब्त की है यूएसए वगैरह ने, उसी में से दी जाएगी, ठीक है। कितनी? पचास बिलियन, ये क्वेश्चन आ सकता है। जी सेवन नेताओं ने अपुलिया खाद्य प्रणाली पहल की स्थापना की। इटालवी प्रधानमंत्री मेलोनिस के जी सेवन के साथ वैश्विक दक्षिण को शामिल करने का प्रयास का हिस्सा था ये, है ना। इसके साथ ही उन्होंने पोप फ्रांसिस को आमंत्रित किया, जिन्होंने पहली बार जी सेवन की संबोधित, ठीक है। और इन्होंने एआई जोखिमों पर भी प्रकाश डाला था कि एआई से बढ़ते जो जोखिम है सिक्योरिटी रिलेटेड, उनके बारे में। और जी सेवन सम्मेलन के दौरान पीएम मोदी हो गए हैं ना, पीएम मोदी ने फ्रांस, जर्मनी, जापान, इटली और ब्रिटेन के नेताओं के साथ द्विपक्षीय वार्ता की। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन के साथ कई औपचारिक बैठकें नहीं, बैठक नहीं की और भारत कनाडा संबंधों में तनाव के कारण कनाडाई पीएम के साथ हाथ मिलाया।
ठीक है? नेक्स्ट क्या है? परमाणु हथियारों पर सिपरी की रिपोर्ट। सिपरी एक मतलब स्वीडिश थिंक टैंक है, Stockholm International Peace Research Institution के नाम से जाना जाता है। ये निकालता है कि मतलब हथियार के बारे में रिपोर्ट। तो 2024 में पचपनवीं रिपोर्ट जारी की है इन्होंने। इसके अनुसार वृद्धि काफ़ी ज़्यादा की है परमाणु जो वेपन्स है उनमें। तैंतीस परसेंट की वृद्धि की है पाँच सालों में। सबसे ज़्यादा वृद्धि किसने की है? अमेरिका ने। अपने मतलब पैसे में पाँच पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर का व्यय किया है, जो वैश्विक वृद्धि का अस्सी परसेंट है। चीन ने eleven point eight billion dollar आवंटित किए हैं, रूस ने एट पॉइंट थ्री बिलियन, है ना? ये चीज़ें हो गई। फिर सिपरी की रिपोर्ट में वैश्विक परमाणु हथियारों की कुल संख्या मामूली कम दर्ज की गई है। पिछले वर्ष बारह हज़ार पाँच सौ बारह से बारह हज़ार बारह सौ एक हो गई है, ठीक है। चीन अपने परमाणु शस्त्रागार में उल्लेखनीय वृद्धि की है, जो 2023 तक 410 से बढ़कर 500 हो गई है, समझ रहे हो, नब्बे बढ़ गए इसके। और इंडिया के पास कितने हैं? एक सौ बहत्तर हैं सिर्फ। पाँच सौ हैं चीन के पास, बहत्तर एक सौ बहत्तर इंडिया के पास, एक सौ सत्तर किसके पास है? पाकिस्तान के पास में। तो वो चीज़ है। नौ परमाणु सशस्त्र राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, मतलब नौ जो परमाणु से रिलेटेड जो कंट्रीज़ हैं वो कौन है? अमेरिका, रूस, यूके, फ्रांस, चीन, भारत, पाकिस्तान, उत्तर कोरिया और इसराइल, ठीक है। तो रशिया सबसे फर्स्ट नंबर पे है, सबसे ज़्यादा परमाणु इसी के पास है, पचपन सौ अस्सी। फिर है पचास मतलब पाँच हज़ार चौदह अमेरिका, फिर चीन है, फिर फ्रांस है, फिर यूनाइटेड किंगडम, फिर भारत है, ठीक है। तो इंडिया कौन से नंबर पे है? एक दो तीन चार, छठे नंबर पे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? यूरोपीय संघ ने प्रकृति बहाली कानून को मंजूरी दी है। ये यूरोपीय संघ से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं हर साल, ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है ये। तो 2024 17 जून में मंजूरी दी गई। इसका उद्देश्य क्या होगा कि आवासों को उनके प्राकृतिक स्थिति में बहाल करना और साथ ही जंगलों को फिर से उगाना, दलदलों को गीला करना और नदियों को उनकी प्राकृतिक अवस्था में मुक्त प्रवाह के लिए वापस लाना, ठीक है। बीस यूरोपीय यूनियन, देखो यूरोपीय यूनियन में पहले कितने थे? ट्वेंटी एट आई थिंक थे, अब ट्वेंटी सेवन बचे हैं, उसमें से ट्वेंटी जो हैं उन्होंने हाँ बोला, हिस्सा लिया और सिक्सटी सिक्स परसेंट मतदान हुआ, ठीक है। तो इसका क्या है, 2030 तक लगभग बीस परसेंट भूमि और समुद्री क्षेत्रों को बहाल करना और 2050 तक सभी क्षेत्रों को बहाल कर देना है, ठीक है। सदस्य देशों को 2030 तक नए कानून के अंतर्गत अपने आने वाले कम से कम 30 परसेंट आवासों को खराब से अच्छी स्थिति में लाना होगा, ठीक है। नेक्स्ट है यूएन की सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट। तो मेन ये चीज़ यही है कि किसके द्वारा, नवा संस्करण है इसका, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी की जाती है, ठीक है? समस्त सतत विकास, समस्त विकास नेटवर्क के द्वारा, ठीक है? पर्यावरण, स्वास्थ्य और भूख के एसडीजी में दुनिया पिछड़ रही है, ये भी इंपॉर्टेंट है। पर्यावरण, स्वास्थ्य और भूख के एसडीजी में दुनिया पिछड़ रही है। सेवनटीन एसडीजी हैं जैसा कि, और 2030 तक कोई भी हासिल नहीं हो पाएगा अगर सेम वे में चीज़ें चली तो, ऐसा इन्होंने बताया है, ठीक है। वही चीज़ें हैं सब। नॉर्डिक देश जो है थोड़ा आगे भी बढ़ रहे हैं इन चीज़ों में, है ना। फिनलैंड शीर्ष पर है एसडीजी के गोल पाने में, फिनलैंड, है ना, फिनलैंड जो है शीर्ष पे है एसडीजी के गोल पाने में। तो ये कुछ रैंकिंग वगैरह दी गई, फिनलैंड देन स्वीडन, है ना। तो ये कंट्रीज मोस्टली हर साल आती हैं इन्हीं कंट्रीज़ में चीज़ें, बहुत कम पॉपुलेशन है। और इंडिया का स्थान एक सौ नवा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया का स्थान एक सौ नवा है, ठीक है। इंडिया के पड़ोसी देश में इंडिया का कौन सा नंबर है? एक सौ नौ। पाकिस्तान इससे भी ख़राब है, बांग्लादेश एक सौ सात है, चाइना अड़सठ है, श्रीलंका तिरानवे, पंचानवे नेपाल, ठीक है। निम्न जो हैं वो सबसे बेकार दक्षिण सूडान में है परिस्थिति, ओके। फिर क्या है, यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन, तो ये कहाँ पे हुआ था? स्विट्ज़रलैंड के बुर्गेनस्टॉक रिसोर्ट में आयोजित किया गया था। अस्सी देशों ने इसमें सहमति बनाई थी, ठीक है। और भारत, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, ब्राज़ील, संयुक्त राज्य अमीरात ने दस्तावेज पर हस्ताक्षर ही नहीं किए थे, ओके। रूस को सम्मेलन में आमंत्रित नहीं किया गया था, वह चीन से भी दूरी बनाए रखी, चीन और रूस को नहीं आमंत्रित किया गया, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विमेन है, क्लाउडिया शीनबॉम मैक्सिको की पहली राष्ट्रपति बनी, तो इतना ही इंपॉर्टेंट है ना। पूछ सकते हैं कि मैक्सिको की नई राष्ट्रपति कौन बनी या फिर क्लाउडिया शीनबॉम कहाँ की राष्ट्रपति बनी नई, ठीक है। छः साल इनका कार्यकाल होगा। <clears throat> नेक्स्ट क्या है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024। विश्व आर्थिक मंच मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है वो वैश्विक ऊर्जा संक्रमण जारी करता है। इकोनॉमिक, देखो ऊर्जा में इकोनॉमी लगती, पैसा लगते हैं भाई, ठीक है, इसलिए इकोनॉमिक फोरम है वो, ऐसे याद कर सकते हैं ट्रिक से। 120 देशों पर आधारित वैश्विक ऊर्जा संक्रमण रिपोर्ट जारी की जाती है। इंडिया का कौन सा स्थान है? 63, तीन और छः, छः और तीन, ठीक है। तो इंडिया का स्थान तिरसठवां है और ये चौथा सबसे नवीनीकरण बाजार बन गया है, ठीक है। दुनिया का चौथा, इंडिया जो है चौथा सबसे नवीनीकरण ऊर्जा का प्रयोग करने वाला बन गया है बाजार। फिर क्या है, एक बार स्वीडन जहाँ शीर्ष स्थान पर है उसके बाद डेनमार्क है, तो स्वीडन फर्स्ट नंबर पे है एक इलेक्ट्रिसिटी के रिलेटेड, ठीक है।
एनर्जी। फिर क्या है, वैश्विक शांति सूचकांक, तो कौन जारी करता है? Institute for economics and peace. तो शांति कौन जारी करेगा? जिसको शांति चाहिए होगी, है ना। और शांति कब आती है? जब पैसा हो पास में। इकोनॉमिक्स एंड पीस इसलिए इसको जारी करता है, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हैं। एक सौ तिरसठ जो देश है उनका मूल्यांकन किया गया है। आइसलैंड फ़र्स्ट नंबर पे है। आइसलैंड में कोई है ही नहीं तो पीसफुल होगा ही, है ना, ऐसे याद कर सकते हैं। दुनिया में सबसे कम शांतिपूर्ण देशों में यमन है, फिर सूडान, दक्षिण सूडान, अफ़गानिस्तान, यूक्रेन। ओके, इंडिया का एक सौ सोलहवां नंबर है। देखो शांति सा से है, सोलह सा से है, है ना, तो सोलह और शांति याद कर सकते हैं ऐसे हम लोग। उसके बाद में हाँ नेक्स्ट है, थाईलैंड में समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता दे दी गई है। तो थाईलैंड की नेशनल असेंबली जो है उसने मान्यता दे दी। तो इसके साथ ही थाईलैंड जो है दक्षिण पूर्वी एशिया में ऐसा कानून लगाने वाला पहला देश बना है। दक्षिण पूर्व एशिया जो उसमें पहला बना है और एशिया में तीसरा बना है, ठीक है। ताइवान ने समलैंगिकता और नेपाल ने, उसके बाद में थाईलैंड, इन लोगों ने समलैंगिकता को वैध बनाया, इलीगल बना दिया, ठीक है। नेक्स्ट है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024, Yale Center for Environment Law and Policy. Environment के लॉ एंड पॉलिसी बनाएँगे तभी तो पर्यावरण बढ़िया हो पाएगा, तो इसलिए इसको ऐसे याद कर सकते हैं। कोलम ये एनवायरनमेंट लॉ एंड पॉलिसी और Columbia Center for International Earth Science Formation Network, ठीक है, ऐसे। क्षेत्रवा इंसान है, क्षेत्रवा स्थान है भारत का 176 180 देश में, मतलब कितना ख़राब है, है ना। और एस्टोनिया जो है वो ग्रीन हाउस में लगभग 59 परसेंट की कमी ला लाकर फ़र्स्ट स्थान पे बन गया है। ओके, इंडिया का कौन सा स्थान है? 176 किसमें? पर्यावरण में, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा है? मानव विकास सूचकांक। तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसको कौन? UNDP, United Nation Development Programme. विकास का मतलब डेवलपमेंट, तो यूएनडीपी, ठीक है। इसका मेन शीर्षक क्या है? ब्रेकिंग द ग्रिडलॉक, बटी हुई दुनिया में सहयोग की पुनर्कल्पना। चार भागों में बांटा गया है। पॉइंट आठ ज़ीरो ज़ीरो से या उससे अधिक जिसका नंबर होगा वो उच्च मानविक विकास वाले देश होंगे। पॉइंट सात ज़ीरो ज़ीरो से पॉइंट सात नौ नौ तक जिसका होगा वो उच्च मानव विकास, है ना। और पॉइंट पाँच ज़ीरो से पॉइंट छः छः तक मध्यम, पॉइंट पाँच ज़ीरो पॉइंट पाँच पाँच ज़ीरो से नीचे बहुत ज़्यादा बेकार वाले, है ना। सबसे फर्स्ट इसमें कौन आया है? स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, मानवीय विकास में। भारत का मानवीय विकास कितना? एक सौ चौंतीस, है ना, वो चीज़ है। और वर्ष 2022 के संबंध में सभी एचडीआई संकेतकों में भारत में सुधार दर्ज किया गया है, जिसमें नवीनतम प्रत्याशा, शिक्षा प्रतिव्यक्ति ये सब बढ़ गया है, ठीक है। तो भारत का जो है एचडीआई में कितना है? वन थर्टी फोर, ठीक है, एचडीआई में है इंडिया का।
नेक्स्ट है इकोसॉक के विभिन्न सहायक निकायों के चुनाव के बाद भारत की जीत। तो इकोसॉक मतलब संयुक्त राष्ट्र आर्थिक व सामाजिक परिषद। महिलाओं की स्थिति पर आयोग बना है और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष कार्यवाही बोर्ड, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम एग्जीक्यूटिव बोर्ड, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, विश्व खाद्य संक्रमण, ठीक है। भारत की जगजीत पवाड़िया, ये इंपॉर्टेंट है, भारत की जगजीत पवाड़िया जो है अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में 2025 से 30 के लिए लगातार तीसरे वर्ष कार्यकाल पर रही। इन चुनाव में इनको चुना गया, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र यूएनओ के छः सदस्य हैं मेन, है ना, उसमें से इकोसॉक एक है, वो चीज़ है। तो क्वाड के बाद नेक्स्ट है कि स्क्वाड बन गया है। स्क्वाड में कौन कौन सी कंट्री होंगी, ये मेन है। तो जैसे क्वाड में कौन था, जापान था, इंडिया था, ऑस्ट्रेलिया था और यूएस था। यहाँ पे इंडिया की जगह फिलीपींस आ गया है, ठीक है, और सब वही है, बस यही क्वेश्चन पूछ सकता है ना। तो इतनी चीज़ें हमने देखी और नेक्स्ट चीज़ें जो है हम लोग बाद में देखेंगे, ठीक है, कंप्लीट करेंगे अपना इंटरनेशनल सेक्शन। ओके, जय हिंद।